अंग्रेजों सल्तनत की पुलिस चौकी को चलाकर अंग्रेज अपसर को मौकी घाट उतार देने वाले नागपुर महल नवाप पुरानिवासी शहीद करांती कारक शंकर महले इनके कार्यों कास मरंग करती वे उनके प्रतिमा को पुश्पमाला पहना कर अभिवादन क्या गया इस मौकी पर नितिन चौधरी नाराइन चीचों ने भाले मौचुद थी देश को आजादी मिलने के पहले इस देश में अंग्रेज सल्तनत की हुकुमत थी अंग्रेजों द्वारा कई जिल्म हिंदुस्तानियों पर धाय गय थे देश को आजादी दिलाने के लिए सन 1942 में करो या मरो का अंदुलन किया गया इस अंदुलन में कई स्वातंतर सेनानियों और क्रांतिकारियों ने अपना बलिदान दिया था नाकपुर के महल परिसर्स्तीत नवापूरा में 17 वर्ष की जिनके आयो थी ऐसे शंकर महले इस क्रांतिकारक नौजवाने अंग्रेजों की जहाब बंदु के रहती थी उस जेल खाने को ही आग लगा दी थी जिसमें धोधू कर पूरा जेल चल चुका था इतना ही नहीं तो देश्वासी उपर जो अंग्रेज अधिकारी जुल्म डहते थे ऐसे अधिकारी की हत्या कर उसे भी मौत के खाट उता रहा था जब शंकर महले इनके 17 वर्ष के उम्रत ही अंग्रेजों ने उन्हें किरफ्तार कर लिया और एक साल तक उन्हें जेल में रखा था जब क्रांतिकारक शंकर महले इनके आयो 18 वर्ष के हुई तब अंग्रेजों ने अपने लौ मैनुल के तहट उन्हें फासी दी थी आज उस दीन का स्मर्ण करते हुए किसान मोर्चा के नेता नितीन चौधरी और उनके कारे करताओं ने क्रांतिकारी शहिद शंकर महले जी को पुष्पमाला पहना कर अभिवादन किया अज शहिद शंकर महले जी की उन्नेत उतिये उनका स्मूती दिन है उन्नीत जन्वरी उन्नीस सुत्रेयालिस में उनको अंग्रेज सरकार ने फासी पर चड़ाया था अत्यांतक कम उम्र में क्रांति की प्रेर्णा नाकपूर भूमी को जगाने वाले क्रांतिकारी महले साब रहे है उनका परिवार क्रांतिकारियों का परिवार रहा है जिनोंने नाकपूर की धर्ति पर खास करके आजादी के आंदोलन की प्रेर्णा स्त्रोत रहा उनके परि पिताश्री से उन्होंने प्रेरना ली थी यहां पर कुछ एक हाास्या हुआ था हास्या के कारण अंग्रेज्जों नों उनको गिरभतार किया था gens BCN News के लिए संजे मीरे इनकी रेपोर्ट